Hello friends, welcome to my channel English with Chhagan Arora. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए R.K. Narayan के famous novel the vendor of sweet के चैप्टर फर्स्ट की Detail summary लेकर आया हूं। ये Detail summary मैंने RPSC first grade के अपने भाई बहनों के लिए बनाई है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, इससे पहले मैंने एक शॉर्ट समरी पर एक वीडियो बनाया है the vendor of sweets, पहले आप वो देख लीजिए ताकि आपको पहले सारा बेस समझ में आ जाए। उसके बाद हम detail one by one chapter summary को करेंगे। तो आज हम स्टार्ट करते हैं चैप्टर 1। चैप्टर 1 में हमारा होता है कि जगन जो इस नोवेल का हीरो है। देखिए वहां एक क्वेश्चन आ सकता है कि प्रोटागोनिस्ट, प्रोटागोनिस्ट का मतलब भी हीरो होता है। जिनका लिटरेचर बैकग्राउंड नहीं है उन्हें मैं बता दूं कि प्रोटागोनिस्ट का मतलब हीरो होता है और एंटागोनिस्ट का मतलब होता है विलेन। अब प्रोटागोनिस्ट चाहे हीरो लेडीज भी हो सकती है, लेडीज भी हो तो उसे हम प्रोटागोनिस्ट ही कहेंगे। ये एक गांधीवादी व्यक्ति है और इसकी एक अपनी फिलोसफी है सिंपल लिविंग की, सादा जीवन की। वो अपने कजन, अपने एक इसके पास एक कजन आता है जो डेली शाम को 4:30 बजे आता है और वो आकर उसे, वो आता है हमेशा मिठाइयाँ टेस्ट करने के लिए। जगन उसे कहता है conquer taste and you will have conquered the self. आप अगर आपने जीभ का स्वाद जीत लिया तब आप अपने आप को जीत लोगे, क्योंकि सभी साधुओं ने हमें ऐसा करने की सलाह दी है। RPSC का जो अब पेपर होगा वो काफी टफ होगा। वो आपसे ये भी पूछ सकती है कि ये जो थॉट है ये किसने कहा है, ये तो सबको पता है, जगन ने कहा है। किसको कहा है? कजन को कहा है। कितने बजे कहा है? लगभग शाम को 4:30 बजे का है, क्योंकि नॉर्मली कजन उसी समय शॉप में आता है। किस चैप्टर में कहा है? फर्स्ट चैप्टर में कहा है। अच्छा, कजन सिर्फ क्यों आता है? उसे तो आकर डेली मिठाइयों को फ्री में टेस्ट करना होता है। इसके बाद में जगन कहता है कि उसे बताता है कि आज मैंने नमक खाना छोड़ दिया है। तो पहली बात याद रखिए, वो नमक खाना छोड़ देता है। जगन एक जिब्बा और धोती, जिब्बा ये जो हमारा पंजाबी में कहते हैं ना कुर्ता और पजामा, ये धोती पहनता है और ये दोनों खादी की पहनता है। और वो खादी खास है क्योंकि वो खादी अपने हाथ से खुद बुनता है। उसके पास हमेशा दो जोड़ी ही कपड़े होते हैं। वो खुद डेली, गांधी जी ने कहा था चरखा चलाओ, वो डेली चरखा चलाता है, सूत बनाता है। जो एक्स्ट्रा यान, एक्स्ट्रा सूत जो बन जाता है उसे लोकल हैंडलूम कमेटी को थोड़े से पैसों में जाकर दे आता है। जब से गांधी जी यहाँ आए हैं तब से जगन ने लेदर से बने हुए सैंडल पहनना स्टार्ट किया है। वो सैंडल खास सैंडल है, उनका नाम है non violent footwear. Non violent मतलब अहिंसा सैंडल। वो क्या करता है कि वो जंगल में जाकर कोई ऐसी गाय या बछड़े की खाल लेकर आता है जिसकी नेचुरल डेथ हुई हो, अपने आप मरा हो। उसको पहले तो वो अपने घर के वरांडे में उसको उबाल कर टैन करता था, लेकिन उसकी वाइफ और बच्चा शोर मचाते थे, तब उसने घर में उबालना बंद कर दिया। अब वो जाकर, क्योंकि उससे बदबू बहुत आती थी, अब वो जाकर कॉबलर को दे देता था और कॉबलर उसको नॉन वायलेंट फुटवियर लाकर दे देता था। पहले ही उसने शुगर छोड़ दी थी, लेकिन उसके बदले में वो 20 बूंद हनी शहद की लेता है, यानी कि उसको नमक छोड़ दिया, बीपी की टेंशन नहीं है, शुगर छोड़ दी, कोई उसको ब्लड शुगर की टेंशन नहीं है, राइस भी वो खाता नहीं है, इसके कारण उसको बीपी शुगर की कोई प्रॉब्लम नहीं है। कजन उसे कहता है कि तुमने जो जीना है ना, तो मतलब तुम बिना किसी चीज के तुम जी सकते हो। फिर वो उससे पूछता है कि तुम ये कमा क्यों रहे हो, ये इतना काम क्यों कर रहे हो, कमा क्यों रहे हो, लेकिन इसका जवाब वो बाद में देगा। उस समय क्या होता है, 4:30 बजे से लेकर 6 बजे तक कजन यहाँ रहता है, सारी मिठाइयाँ खाता है। 6 बजे क्या है, जब जो शॉप की पीक सेल है, फुल सेल अब खत्म हो जाती है और फ्रंट स्टॉल का जो लड़का है वो सारे दिन की जो कलेक्शन है, जो गल्ला है, वो लाकर जगन को देता है। जगन के पास 4 कुक हैं और एक फ्रंट स्टॉल का लड़का यानी कि एक सेल्समैन है। जगन की जो कुर्सी है उस कुर्सी की भी एक कहानी है। कुर्सी एक सिंहासन की तरह है जो कि एक सेंचुरी पुरानी है। ये कुर्सी तब मिली थी जब बनाई गई थी जब मिस्टर नोबल नाम के जो एक अंग्रेज थे, जो वहां के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे, वो जगन के फादर से कुछ सीखने आए थे। इसके क्योंकि उनको नीचे बैठने में प्रॉब्लम होती थी, इसलिए ये कुर्सी उनके लिए बनवाई गई थी। अब मिस्टर नोबल का एक पुराना फोटोग्राफ है जो कभी उनके लिए एक बहुत बढ़िया चीज थी, दिखाने की चीज थी। अब उसे उनके घर की जो लॉफ्ट है, अलमारी है, उसमें उसको फेंक रखा है। तो याद रखिए कुर्सी कहां से आई थी, मिस्टर नोबल से आई थी। उसका फोटोग्राफ भी है उनके पास में और वो फोटोग्राफ कहाँ है, घर की लॉफ्ट में है। इसके बाद में जब स्वीट्स तली जाती हैं और वो सारा दिन जो किचन में शोर शराबा होता रहता है, ट्रे इधर उधर जाती रहती है, जगन बैठकर अपनी कुर्सी पर गीता को पढ़ता है, भगवत गीता को पढ़ता है। जब वो शोर शराबा आना रुक जाता है तो हेड कुक से पूछता है क्या हुआ। इस तरह से वो सारा दिन इन एक्टिविटीज पर नजर रखता है। उसने एक और इनकी शॉप में एम्प्लॉई है, एक चौकीदार है जो कि पूरा खादी पहनने वाला एक्स आर्मी मैन है। जगन उसे बोलता है कि कोई भी ना दुकान के बाहर कोई भिखारी नहीं आना चाहिए, सिर्फ शुक्रवार को भिखारियों को आने की परमिशन है। 6 बजे तक जो कैश आता है जगन उसे काउंट करता है। फिर उसके बाद एक घंटे में जो और सेल होती है, 7 बजे जो सेल होती है उसको भी वो बिना काउंट किए हुए रखता है। 6 बजे तक काउंट करता है, 7 बजे वाला बिना काउंट किए हुए रखता है। हेड कुक कहता है कि मैं कल एक नई मिठाई बनाऊंगा, जो मिठाइयां आज बच गई हैं उन्हें मैं उन मिठाइयों में भरकर उनको बिल्कुल नया बना दूंगा। जब स्टाफ चला जाता है वो फिर से कैश गिनता है, उसकी एक स्मॉल नोटबुक में और लेजर में एंट्री करता है। जो कैश 6 बजे तक आता है सिर्फ उसी की एंट्री करता है। 6 बजे के बाद में जो कैश आता है उसे वो फ्री कैश मिलता है, वो कहता है इसका कोई टैक्स नहीं दूंगा, और वो उसे अपने घर ले जाता है। एक ताला लगाता है और वॉचमैन जिसे वो कहता है कैप्टन, याद रखिए वॉचमैन को वो कहता है कैप्टन, और उसे वो कहता है कैप्टन को उसको झटका मार के देखता है कि हाँ ताला बिल्कुल बंद है, फिर उसे एक मिलिट्री सैल्यूट देता है और इस तरह हमारा जो है पहला दिन एंड हो जाता है। सो I hope friends मेरा ये प्रयास आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो मुझे आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए, तब मैं इसके जो बाकी चैप्टर्स हैं उनकी और बाकी जो भी हमारा फर्स्ट ग्रेड का सिलेबस उसको कवर करने की कोशिश करेंगे, ताकि आप सबका एग्जाम में सिलेक्शन हो। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, भारत माता की जय।